आइस प्रवलों को स्लू करते हैं, question क्या कहते है, the average weight of 12 parcel is 1.8 kg, addition of new parcel reduces the average weight by 50 grams, what is the weight of new parcel, क्या कहरा है question में, कि 12 parcel हैं, जिनका average weight कितना है, 1.8 kg है, एक नया parcel add होता है, जिसकी वज़े से जो average weight है, 50 grams से घट जाता है, तो हमसे पूछ रहा है कि new parcel का, जो add हुआ है, उसका weight क्या होगा, तो सबसे पहले हम क्या find out कर लेते हैं, ये 12 parcel का total weight कितना है, वो कैसे निकालेंगे, total weight of 12 parcel, वो कितने के बराबर हो जाएगा, 12 तो parcel है, into average कितना weight है, इनका 1.8, ये कितने के बराबर हो जाएगा, 21.6 kg के बराबर हो जाएगा, ठीक है, जो average weight है, वो है 1.5 kg, 1.8 kg, उसमें से ये 50 gram minus करेंगे, तो कितना minus करेंगे, 0.05, इसको gram को हम kg में change कर लेंगे, तो ये minus करेंगे, तो कितनी value आजाएगी, ये आजाएगी 1.75, इत मींज जो reduce हो गया average weight, तो average weight अब कितना आ गया, 1.75 kg आ गया, ठीक, अच्छा, अगर हम इन बारग के बाद अब एक जो नया add हुआ, तो 13 total parcel होगे, इन 13 total parcel का अगर weight निकालना चाहें, तो वो कितना हो जाएगा, वो हो जाएगा, 13 parcel का weight, बराबर कितना हो जाएगा, 13 तो parcel है, average weight जो नया निकल के आ है, वो कितना है, 1.75, 1. 1.75 से multiply कर देंगे, तो जो value निकल के आएगी, वो कितनी होगी, 22.75 kg, ठीक है, हमें 12 parcel का weight पता चल गया, 13 parcel का total weight पता चल गया, 13 parcel के weight में से 12 parcel का weight घटा देंगे, तो हमें new parcel का weight पता चल जाएगा, तो यह हम minus कर देते हैं, इसमें क्या होगा, new parcel का weight होगा, वो कैसे निकलेग 22.75 यह 13 parcel का total weight, minus 21.6, जो 12 parcel का weight है, तो total जो minus करने के बाद जो value आएगी, वो कितनी आएगी, 1.15 kg, और यह क्या है हमारा, यह new parcel का weight है, option 3, इस question का सही आज़र,